सबसे पहले आपको नमस्कार, क्योंकि भाई इतने दिनों के वीडियो नहीं बना पाया, तबीयत ख़राब थी। न्यूजीलैंड में रात भी हो जाती है, ग्यारह बज जाते हैं जब बाज़ार बंद होता है, उसके बाद वीडियो बनाना बिल्कुल थकान और तबीयत ख़राब, बुखार, बिल्कुल बॉडी एक्स, तो मैं बना नहीं पाया। इसके लिए मैं गलती कहूँगा भी मेरी है या कि ये प्रभु की इच्छा है, बना नहीं पाया, पर मेरा दिल सदा आपके साथ रहता था। तबीयत थोड़ा ख़राब रही इन दिनों ना। और भाई सबसे पहले तो मेरे को मेरी टीम बता रही थी यार, कई बच्चे जो है ना Telegram पे पैसे दे देते हैं, लोगों ने Telegram पे चैनल बनाया हुआ है, कोई हम आपको ट्रेडिंग कराएंगे। मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ, मैं किसी को टिप नहीं देता, किसी को ट्रेडिंग नहीं कराता। मेरा सिंपल है, वीडियोस के द्वारा पढ़ाता हूँ, समझाता हूँ, डेमोज के द्वारा रिस्क मैनेजमेंट, कैश मैनेजमेंट करके दिखाता हूँ और बेसिकली आपको समझाता हूँ, देखिए कितने इसमें उतार चढ़ाव हैं, कितने खतरनाक ये रास्ते हैं। और कोई मेरे से पूछ भी लेता है तो ये कहता हूँ भैया मैं नहीं कहता आपको ट्रेड करो, आप अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से करो। अगर आपको नहीं समझ में आता तो अभी मत करो, पहले देखो, समझो, जब चीज़ें क्लियर हो जाए, हर बात समझ में आ जाए, खतरे समझ में आ जाए, तब काम करो। अब मैं न्यूजीलैंड आया, अब मैंने तो इस बार ट्रिप प्लान नहीं किया, मेरी टीम ने किया, तो उन्होंने क्या किया, हमने किसी की टूर ऑपरेटर को थोड़ी किया, खुद किया था। उन्होंने खूब यूट्यूब पर रिसर्च करी, गूगल पर रिसर्च करी, चीज़ें समझी, लोगों से बात करी, जो लोग पहले आए थे उनसे डिस्कशन करी, उसके बाद हमने ट्रिप प्लान किया, वंडरफुल, एक्सीलेंट रहा। भाई हम तो करते ही यही है, तो यही चीज़ हम इसमें करते हैं। हम वीडियोस के माध्यम से आपको चीज़ें सिखा देते हैं, demo, risk management, cash management. फिर जब आप सीख जाते हैं तो फिर अपने हिसाब से काम करेंगे ना, किसी से एडवाइस क्यों लेंगे। तो प्लीज़ Telegram पे कोई भी चैनल ऐसे मत ज्वाइन करिए। कभी भी कोई कन्फ्यूजन होता है आपको मेरी टीम को कॉल करिए पहले, सत्तर ग्यारह तीन सौ तेईस जीरो सतहत्तर, seventy eleven three twenty three zero double seven, Mansi मिलेंगी आपको, उनसे पूछिए, तसल्ली करिए। हमारे कोर्सेज हैं कुछ, पर हम ट्रेडिंग किसी को नहीं कराते, हम एजुकेशन ही बांटते हैं। तो उसके लिए आप मेरी टीम को कॉल करिए, आपको पता चल जाएगा वो सामने वाला फेक है या रियल है। आप इस बार बार पैसे मांगता है, आप दे देते हैं, कई लोग फिर परेशान होते हैं। तो ये प्लीज़ आप याद रखिए। आइए बाज़ार की बात करें तो बाज़ार मुझे तो बड़ा बुलिश लग रहा है और मैंने चर्चा की, डिटेल में बताया मुझे बाज़ार बुलिश क्यों लग रहा है। वीडियो को एंड तक देखना, आज एंड में ज़्यादा डिस्कशन की है। और अब पहले आगे बढ़ने से पहले आप बताइए आपका क्या विचार, आपको लग रहा है तेईस काटेगा और कब तक काटेगा, कमेंट में ज़रूर लिखिए। और डार्लिंग, बड़े दिनों बाद याद कर रहा हूँ, डार्लिंग मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ।
शेयर बाजार बहुत ही खतरनाक जगह है। यहाँ एक भूल ही फाइनेंशियल तबाही के लिए काफ़ी है। मैं केवल एजुकेशनल वीडियोस ही बनाता हूँ, मैं कोई बाय सेल recommendation नहीं देता हूँ। चर्चा किए गए स्टॉक उदाहरण के लिए हैं और खरीदने या बेचने की कोई recommendation नहीं है। मेरा ये मानना है कि शेयर बाजार में निवेश किसी के कहने पर नहीं करना चाहिए, बल्कि अपने रिस्क एपेटाइट और जानकारी के हिसाब से करना चाहिए। सदा याद रखें, जिसने ली टिप उसकी हुई डिप। शेयर बाजार में निवेश जोखिमों के अधीन है। निवेश करने से पहले सभी संबंधित दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।
हाय गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने show MKJ talks for investment in Hindi में। <laughs> कैसे हैं आप? भाई मैं ठीक नहीं हूँ। <laughs> दो तीन दिन हो गए, चार दिन हो गए, थोड़ा फीवर चल रहा है। होता कि सारा दिन ठीक रहता है, ठंड लगी बेसिकली मुझे, सारा दिन ठीक रहता है, शाम तक थक जाता हूँ, फिर टांगों में दर्द होना शुरू हो जाता है, इधर आँखों में दर्द, सर में दर्द। फिर कई बारी तो मैं यहाँ जब ग्यारह बजते हैं ना तो इंडिया में, मैं न्यूजीलैंड की बात कर रहा हूँ, न्यूजीलैंड में ग्यारह बजते हैं तो इंडिया में साढ़े तीन बजते हैं, तो मैं उससे पहले ही सो जाता हूँ। तो कई सारे सौदे जो हैं मैंने अगले दिन अपने डेमो के शेयर करता हूँ, जो मैं स्टूडेंट्स के साथ शेयर करता हूँ ना डेमोस, तो फिर वो मैं अगले दिन करता हूँ। वो इसलिए क्योंकि उस दिन तो फिर वो मैं सो जाता हूँ तो सुबह देखता हूँ हो गए। आज भी मैंने कई सारे बहुत बढ़िया सौदे किए, आज भी अच्छी प्रॉफिट बुकिंग कर ली। ये महीना बहुत बढ़िया जा रहा है, हालांकि इस महीने बड़ी उठा पटक रही, मैंने काफ़ी सारा लॉस भी राइट ऑफ किया, उसके बावजूद भी बड़ा अच्छा प्रॉफिट निकल जाएगा। तो प्रभु के आशीर्वाद से, प्रभु की कृपा से और आप लोगों की शुभकामनाओं से ये महीना बड़ा ज़बरदस्त चला जाएगा। अभी तक मेरा ख्याल लगभग दस पैसे के आसपास का, पूरा तो नहीं, दस, अभी एक्सपायरी बची है, देखो अभी हफ्ता बचा, उसमें एक हफ्ते में कितना प्रॉफिट होता है। और आज तो देखा बाज़ार भगा दिया, सुबह घेर दिया था फिर भगा दिया। मेरी तो यार खरीदारी लगी रहती है, M K J creeping strategy, M K J future strategy, M K J future call strategy, सारी मैं लगाता रहता हूँ, फ्यूचर पुट स्ट्रेटेजी, तो सब प्रभु के आशीर्वाद से अच्छा चल रहा है। अब बड़ी गिरावट आएगी तब कुछ पर्टिकुलर एरियाज़ में बड़ा अच्छा प्रॉफिट होगा, तेज़ी आएगी तो फिर प्रॉफिट आएगी, क्योंकि ओवरऑल तो मेरी पोजीशन लॉन्ग की ज़्यादा होती है। आज बाज़ार भागा बहुत अच्छा है, पहले घेर दिया था फिर बाद में भगा दिया। थोड़ा सा देख लेता हूँ पोर्टफोलियो का जंप क्या है। पोर्टफोलियो का जंप भी ठीक है, बहुत मैं ये तो नहीं कहूँगी बड़ा मेजर जंप मारा है पोर्टफोलियो ने आज, ठीक ही है, ठीक ठीक है जंप, मिली जुली तेज़ी है। तो कल हो सकता है रिवर्स डायरेक्शन में देखने को मिले, पर आज लगभग उसने नया हाई बना लिया बाज़ार ने फिर। तो भाई देखो बाज़ार की जो डायरेक्शन है मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए चार्ट पे देखते हैं। थोड़ा मैं डिफरेंट स्टाइल का सेटअप है ना, थोड़ा मैं रिलैक्स में बैठा हूँ, सोफ़ा थोड़ा ज़्यादा कंफर्टेबल है तो नीचे धंसता जाता है। <laughs> मुझे थोड़ी कड़क सोफ़े पसंद है। तो देखो बाज़ार अगर आप देखेंगे, मैंने जब ये वीडियो नहीं बनाई है इन दिनों, तो चार दिन से लगातार कंसोलिडेट कर रहा है। इस पूरे हफ्ते बाज़ार ने कंसोलिडेट किया, आप देखो। हालांकि यहाँ गैप भी छूटा हुआ है। गैपों की तो यार कहानी ऐसी हो गई, अब गैपों की बात करने की दिल ही नहीं कर रहा है। ये मतलब मैंने फर्स्ट राउंड देखा, ये वाले गैप हुआ था, ये फिल हो गया था। अब ये गैप छूटा हुआ है, खैर ये भी फिल हो गया, आज ही फिल हो गया, आज बाज़ार गिरा ना काफ़ी। और अब देखो बाज़ार में बुलिश क्रॉसओवर है लगातार, आर एस आई बड़ा मजबूत है, और बाज़ार का अगर आप मीडियम टर्म ट्रेंड देखोगे वो भी अप है। अब बाज़ार तेज़ तो है, लेकिन ये पक्की बात है कि वोलेटाइल है और काफ़ी समय से एक रेंज में ही घूम रहा है इधर से यहाँ तक।
तो कहने वाले तो कह रहे हैं और मैं भी कहता हूँ कि बाज़ार तेईस हज़ार काटेगा, लेकिन अब क्या है ना कि इतना ऑप्शन ट्रेडिंग में काम हो रहा है आपके इंडेक्स में कि ऑपरेटर को पूरा मज़ा आ जाता है वहीं ऊपर नीचे करने पे, वहीं वो अपना मोटा प्रॉफिट बना लेता है। तो उसकी ज़रूरत ही नहीं कि बहुत ज़्यादा बाज़ार बढ़ाए या बहुत ज़्यादा गिराए, थोड़ी रोज़ की फ्लक्चुएशन में कहते हैं ना नोट छाप रहा है। <laughs> तो इसलिए बाज़ार का इस वक्त ये कहना बड़ा मुश्किल है, बड़े अजीब सा दौर है, ऐसा दौर पहले हिस्ट्री में नहीं है कोई। आपको ये बात कोई नहीं बताएगा क्योंकि कोई चर्चा ही नहीं करता इस बारे में। मैंने देखा है हिस्ट्री में ऐसा कभी भी नहीं है जैसा ये पीरियड चल रहा है कि इतनी ज़्यादा एफ एन ओ में ट्रेडिंग होती हो, वो भी ऑप्शन ट्रेडिंग इंडेक्स के अंदर। बहुत साल पहले तो होते ही नहीं थे इंस्ट्रूमेंट्स, फिर आ गए, पॉपुलर नहीं थे, कोविड के बाद बहुत पॉपुलर हुआ है। अब तो ये सटोरिया मार्केट बन गई, चस्का लग गया लोगों को। तो इसलिए मुझे क्या लगता है ऑपरेटर अपना मंदी गति से बाज़ार बढ़ा रहा है। कोई मेजर बहुत गलत इवेंट हो जाए तो मैं नहीं कहता, अदरवाइज बाज़ार जल्दी जल्दी बहुत गिरेगा भी नहीं और बहुत तेज़ी से भागेगा भी नहीं, आराम आराम से अपने लेवल से अचीव करेगा। अब आप देखो आज एक्सट्रीम फियर में आ गए फिर से, जो टिकर टेप का इंडेक्स कह रहा है भाई एक्सट्रीम फियर आ गया, बीच का डेटा मिसिंग है क्योंकि आज जिस तरह का माहौल बना है। अब यूएस डॉलर इंडेक्स थोड़ा बेटर हुआ है, देखो पीछे से अगर आप देखेंगे तो थोड़ा सा बेटर ही है यूएस डॉलर इंडेक्स। नहीं, ब्रेंट क्रूड ऑयल काफ़ी ख़राब है, रुपया थोड़ा बेटर है और आपका ये भी काफ़ी ख़राब है। यानी तो अमेरिका की तरफ से तो कोई अच्छे संकेत है नहीं, बाकी संकेत ठीक है। और एफ आईज वगैरह का मेरे पास डेटा आता नहीं ना सारा, बीच में मैडम का मिस भी हो गया ना, आपने डेटा नहीं इकट्ठा किया ना एफ आईज का, मिल सकता है पुराना, अब मिलेगा भी नहीं। चलो आज भी एफ आईज ने कैश सेगमेंट में बिकवाली की है, डी आईज ने खरीदारी की, नेट बिकवाली आई है और स्टॉक फ्यूचर ही बेचे हैं, इंडेक्स फ्यूचर खरीदे हैं। और ये मैं आज का नहीं बता रहा हूँ, कल का बता रहा हूँ। आज का तो डेटा भी आया नहीं ना, क्योंकि अब मैं वीडियो बना रहा हूँ, यहाँ बज रहे हैं बारह बजने वाले हैं और आपके यहाँ साढ़े चार, तो वो डेटा लेट आता है। और सिक्सटी फोर पॉइंट आप देखो ये ओवरऑल उसने नेट बिकवाली की थी कल एफ आई ने, आज का डेटा है नहीं। अब आज की पोजीशन देखो आप, अब कल बाजार बंद हुआ बीस हज़ार पचपन पे, बाईस हज़ार पचपन पे, कल तक का हाई था बाजार का एक, और आज बाजार गिरा शुरू में और बॉटम बनाया उसने इक्कीस आठ सौ पचहत्तर, फिर एक तरफा तेजी दिखाई और नया Lifetime high बना दिया बाईस हज़ार दो सौ बावन का, और पौना परसेंट बढ़कर एक सौ बासठ पॉइंट की तेजी के साथ सबके उम्मीदों पे पानी फेर गया। लोगों को लग रहा था आज काफ़ी गिरावट आ सकती है, शुरू में गिरवाया, लोगों की पोजीशन कटवाई, फिर खींच दिया इसको दबा के। आज आज बजाज ऑटो अच्छा भागा है, H C L tech, Eicher motor, coal India, I T C, M and M, tech Mahindra. I T C में बड़ी अच्छी तेज़ी आई है आज, मज़ेदार तेज़ी आई है। और इसके अलावा अगर आप देखेंगे गिरने वालों में इंडसइंड बैंक सबसे आगे था, फिर H D F C bank, Kotak Mahindra bank, यानी एस बी आई भी आया हुआ, यानी टॉप सेवन जो शेयर गिरे उसमें चार तो बैंक के ही हैं। तो फाइनेंस सेगमेंट बुरा था। बी पी सी एल भी आज गिरा, हीरो मोटोकॉर्प, एच यू एल ये भी गिरे। और इस चार्ट को तुमने डिस्कस कर ही लिया। अब पी सी आर देखिए, अब मंथली एक्सपायरी है 1.05 है, ऑलमोस्ट न्यूट्रल है। मंथ एंड एक बड़ा इवेंट होता है। अब कल बाज़ार खुलेगा और उसके बाद मंडे ऑनवर्ड बाज़ार बहुत तेज़ी से प्रीमियम में रिडक्शन आएगा। और मैं आपको बता दूं, मंडे लौट रहा हूँ शाम को, तो मंडे को पता नहीं मैं ट्रेड कर भी पाऊँगा नहीं पाऊँगा, फ्लाइट में ही हूँ ना। कितने बजे पहुँच रहे हैं इंडिया?
रात को सर नाइन ओ क्लॉक
कितने बजे रात को? नाइन ओ क्लॉक। और कितने समय की फ़्लाइट है?
दो दिन में पहुंचेंगे।
नहीं, वैसे फ़्लाइट कितनी देर की होती है?
तो दो फ्लाइट्स मिला के फोर्टी मिनट्स।
नहीं नहीं, सिर्फ सिंगापुर टू इंडिया।
वो सर मेरे ख्याल से सिक्स आवर्स के आसपास।
सिंगापुर में मेरा चेंज है ना, सिक्स आवर्स है। कितने बजे पहुँचेंगे?
नौ बजे सर।
हाँ, तो ऑलमोस्ट मेरी ट्रेडिंग हो जाएगी वहाँ, ऑलमोस्ट हो जाएगी ट्रेडिंग, थोड़ी बहुत तो हो ही जाएगी, सौदे तो डाल पाऊँगा। और वाईफाई तो है हमारे को, उसने लास्ट टाइम भी दिया था, लेकिन एक्चुअली इंडिया के ऊपर उड़ता है ना तो वो वाईफाई नहीं मिलता है एयरप्लेन में, कुछ इंडियन गवर्नमेंट का रिस्ट्रिक्शन है। अच्छा, अब निफ्टी बैंक उस मुकाबले देखो गिर कर ही बंद हुआ, और कोई ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल मामूली गिरा, चौथाई प्रतिशत पॉइंट टू वन यानी लगभग चौथाई प्रतिशत बड़ा ही होता है। हालांकि शुरू में तो काफ़ी गिरा था, सैंतालीस हज़ार उन्नीस पर कल बाजार बंद हुआ, आज गैप डाउन ओपनिंग करी और उसके बाद गिरता रहा गिरता रहा, अच्छा बॉटम बनाया छियालीस हज़ार चार सौ छियालीस छब्बीस का, फिर इसको एक बार और टच करने की कोशिश करी, फिर लगातार बढ़ा। तो अब इसका तो अगर आप पैटर्न देखोगे तो यू शेप्ड है, यानी जितनी गिरावट थी सारी रिकवरी कर ली। अल्टीमेटली सैंतालीस हज़ार चौबीस पर कल की क्लोजिंग से ऊपर ही बंद हुआ है और पीक से बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, सोलह सौ पॉइंट दूर है, और आज सौ पॉइंट के लगभग गिरा। इसमें चार्ट में देखोगे खास बात है, इसको देखते हैं। आज बंधन बैंक काफ़ी तेज़ था, एक्सिस, आईसीआईसीआई ये सब तेज़ थे, A U small finance, P N B, I D F C first. गिरने वालों में आज IndusInd, H D F C, Kotak, Federal, S B I ये गिरे हुए थे। अब इसके चार्ट में आप देखोगे ना, इसने क्या कराया है कि अपना जो मिडल बोलिंजर बैंड का जो लेवल है, एक दो तीन चार पाँच छः कैंडलों ने तोड़ दिया, तो इसका वर्स्ट इज ओवर अभी जो दिख रहा है। अब अनलेस जब तक ये मिडल बोलिंजर बैंड के नीचे डिसिसिवली नहीं आता है तब तक हमें कोई चिंता नहीं करनी, यानी जब तक ये लगभग छियालीस हज़ार के ऊपर है तो शांति है, कोई दिक्कत नहीं। छियालीस हज़ार के लेवल को नीचे डिसिसिवली क्लोजिंग देगा, फिर थोड़ा डर पैदा होगा। इवन इसका बुलिश क्रॉसओवर भी मजबूत है। हालांकि आज पाँच छः सेशंस के बाद लाल हिस्टोग्राम बना, यानी जो मजबूती है उसमें कमी आई है, और आर एस आई भी इसका ठीक ठाक है, साठ के नीचे है पर ठीक ठाक है। तो निफ्टी बैंक ने तो अपनी डायरेक्शन बदली है, निफ्टी फिफ्टी तो उसी डायरेक्शन पे मजबूती ही दिखा रहा है। इसका पीसीआर थोड़ा कम हो गया जीरो पॉइंट नाइन। तो ये हफ्ता वोलेटिलिटी भरा है, देखते हैं क्या होता है इस हफ्ते। मैंने आज ज़्यादा ट्रेड्स किए हैं, बहुत सारे नई पोजीशन बनाई, उसकी डिटेल मैंने नहीं ली है, थोड़ा मैंने वीडियो शॉर्ट और क्विक बना लेता हूँ। देखिए मैंने दो कॉलेज स्क्वायर ऑफ करी, बड़े नुकसान हुए, लगभग आप देख सकते हैं नाइन्टी सिक्स थाउजेंड का नुकसान हुआ, नाइन्टी सेवन ही कह लीजिए दो कॉलों में। पर इसके अगेंस्ट मैंने दो फ्यूचर बेचे हुए जिसमें one nine lakh ninety five thousand three hundred का प्रॉफिट है, लगभग नाइन्टी नाइन थाउजेंड से थोड़ा कम का ओवरऑल मुझे प्रॉफिट हुआ, अच्छा बड़ा प्रॉफिट है। इसके बाद मैंने ये फ्यूचर स्क्वायर ऑफ किया, इसमें भी पैंतीस हज़ार के आसपास का प्रॉफिट है। ये पुट स्क्वायर ऑफ करी, इसमें भी मुझे लगभग तेरह हज़ार का प्रॉफिट है,
Sir one forty six thousand के आसपास।
लगभग जो प्रॉफिट है आज का वन फोर्टी सिक्स थाउजेंड है। एक दिन का ये अच्छा बड़ा प्रॉफिट है। हफ्ता मेरे लिए क्रूशियल है, इसमें मुझे प्रॉफिट निकालना है। तो ये थे बेसिकली मेरे विचार। इन दिनों मैंने भले वीडियो ना बनाई पर जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, जितने भी कोर्सेज ज्वाइन किए हुए हैं, उनकी वीडियोस मैडम शेयर करती नहीं लगातार, उनको हम डेमोज जो देते हैं वो भी बताते रहे, वो कार्यक्रम चलता रहा, क्योंकि वो हम दिन में किसी वक्त भी कर पाते हैं ना। वीडियो बनाने का काम तो शाम को करना पड़ता है, जब यहाँ पर रात हो जाती है गहरी, तो थकान के मारे कोई बार हो ही मतलब ऊपर से फीवर, अभी भी मेरे टांगों में दर्द हो रहा है, पिंडलियाँ होती है ना टांगों की, क्या कहते हैं इसको, हाँ काफ मसल्स में बहुत दर्द हो रहा है।
काफ मसल्स।
हालांकि मेरे एक स्टूडेंट है व्हाट्सएप वाला ही, वो मुझे दवाई बताता रहता है, डॉक्टर है, बड़ा प्यारा बच्चा है, धर्मेंद्र उसका नाम। और तो ये भाई ओवरऑल मैं तो देखो बहुत समय से कह रहा हूँ बुलिश हूँ, मेरी पोजीशन लॉन्ग भी होती है शॉर्ट भी होती है, आपको पता है, लेकिन अगर आप ध्यान से मैं देखता हूँ तो उसमें लॉन्ग ज़्यादा है शॉर्ट कम है, तो ऑब्वियसली मेरा ओवरऑल तो टेक जो है वो बुलिश ही है। और अभी बाज़ार बुलिश ही लगता है क्योंकि हमने वर्स्ट को ना बहुत पीछे छोड़ दिया है। अब जब तक कोई बड़ा वर्स्ट नया नहीं आ जाता, कोई ऐसी बात नहीं हो जाती जिससे हम परेशान हो जाएं, मतलब अनएक्सपेक्टेड आउट ऑफ ब्लू जिसे कहते हैं, कोई कहता आउट ऑफ ब्लू, कोई कहता आउट ऑफ सिलेबस, कोई कहता अनएक्सपेक्टेड इवेंट हो जाए नेगेटिव वाला, तब तक मुझे नहीं लगता बाज़ार में कोई ऐसी कमज़ोरी है। और जिस तरह से स्पेशली हमारी इकॉनमी चल रही है, जहां वर्ल्ड की डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस हमारे लिए ग्रोथ रेट अच्छा बता रही हैं, ओवरऑल हर चीज़ बेटर बता रही हैं, तो मुझे लगता है कि बाज़ार अभी बुल फेज़ में ही है। और अगर आप देखेंगे ना बाज़ार गिरता भी तो आप देखिए सारे शेयर नहीं गिरते, कुछ शेयर बड़े नए रिकॉर्ड बना रहे होते हैं, कुछ नए सेक्टर्स इंप्रूव कर रहे होते हैं। तो मैं अपने डेमोज के द्वारा यही करता हूँ, वो सेक्टर जो पिट रहे होते हैं उनमें ख़रीदारी कर लेता हूँ, जो नहीं चले होते हैं उनमें ख़रीदारी कर लेता हूँ। तो ओवरऑल देखो मेरा चूँकि मूड है बायस्ड है प्रॉफिट की मतलब बुलिशनेस की तरफ, तो मेरी ओवरऑल ट्रेड्स तो पॉजिटिव ही हैं, पर प्रॉफिट बुक करके बाजार जब गिरता है तो मैं रिवर्स पोजीशन बना लेता हूँ। तो ये थी सारी कहानी। अच्छा, अब अब मुझे आप बताओ ना, आपको क्या लग रहा है? आपको लग रहा है बाजार भागेगा, गिरेगा, क्या लग रहा है? आप अपने विचार कमेंट में ज़रूर लिखिए। और अगर आप मेरे स्टूडेंट बनना चाहें व्हाट्सएप के, तो मेरी टीम को कॉल करिए सत्तर ग्यारह तीन सौ तेईस जीरो सतहत्तर seventy eleven three twenty three zero double seven. कोई कोर्स खरीदना हो तो मेरी टीम को कॉल करिए। मैं आपको एक बात बता दूं, कई Telegram channel पे ना गलत प्लेटफॉर्म बने हुए मेरा नाम यूज़ करते हैं और कहते हैं हम आपको ट्रेड कराएंगे, जबकि मैं हर वीडियो में कहता हूँ कि हम ट्रेड नहीं कराते हैं, हम कभी भी किसी को एडवाइस नहीं देते। कोई हमसे पूछ भी लेता है, हम कहते हैं अपने रिस्क एपेटाइट से करो। हम केवल वीडियोस डेमोज के द्वारा risk management, cash management, different strategies का इम्प्लीमेंटेशन वो सब करके दिखाते हैं। हमारा कोई ऑब्जेक्टिव नहीं होता किसी को एंकरेज करना कि वो ट्रेडिंग करे। हम कहते हैं पहले सीखो, समझो, रिस्क को देखो, खतरों को देखो, जब कंफर्टेबल हो तब करो। तो Telegram पे ऐसा लोग पैसे ले लेते हैं, मुझे समझ में नहीं आता। मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, फिर भी आप कैसे धोखे में आ जाते हैं। मेरा एक ही नंबर है सत्तर ग्यारह तीन सौ तेईस दो सतहत्तर, आप कंफर्म कर लिया करिए उससे। कोई भी आपको चीज़ ज्वाइन करनी है, कोई कोई पैसे मांग रहा है, क्योंकि हम ऐसे नहीं किसी से भी कुछ मांगते। और DMAT Account खुलवाना हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, Telegram का चैनल ज्वाइन करना हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसी के साथ साथ bye bye, God bless you, happy investing, और आप स्टॉक मार्केट के बेताज बादशाह बने।